माता पिता गए हैं भाजार घर के लिए कुछ जरूरी सामाल लाने और घर में बैठे भाई बहन में एक टीवी के रिमोट के लिए जगड़ा हो जाता है पर अगले दिन पता ये चलता है कि वहाँ तो कुछ लिब रांडू आये और Domestic Violence Act 2005 के तहट भाई को सजा दिलवाने ले गए पर पता नहीं क्यों भाई तो भाई बहन भी अपने भाई की तरफ नम आखों से देख रही थी शायद इसलिए कि उससे तो किसी ने कुछ पूछा ही नहीं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है वेदांत आज हम बात करेंगे करतिकार्यन की कॉंट्रोवर्सी पर करतिकार्यन आज कल सोशल मीडिया पर फणी वीडियो शेयर करते दिख जाते हैं और उन्होंने हाली में एक वीडियो शेयर किया जिसमें वो अपने सिस्टर के साथ थे और वो फणी भी था काफियत तक वीडियो पर कुछ लोगों को वीडियो वाइलेंट लगा और उन्होंने उस पर ट्वीट किया अब्जेक्शन किया और इन सब के चलते कार्थिकारेन को वुदियो डिलेट करना पड़ा, सबसे पहला नाम आता है जिनको वीडियो वाइलेंट लगा, उनका नाम है सोना महापात्रा, और सोना महापात्रा कि अगर हम बात करें दोस्तों, इन्होंने ट्:// 몇 जाएक स़ाट कहंणि और यह गल्त है, यह है वो है, लेट्स टॉक और जब इन्होंने उनसे साधी की तो सोना महापात्रा एक struggling artist थी इनका सपना था कि ये भी एक बड़ी सिंगर बने और logics क्या कहते हैं एक logic मैंने आपको बताया कि जब इन्होंने साधी की तो वो music director थे बड़े stable music director थे और ये struggling artist थी और दूसरा ये कि छोटी सी चीज है फैक्ट लेकिन ये भी बनता है कि इनकी उनकी हाइट सब्सक्राइब इनकी हाइट पांच फूट change लेकिन इनको उनसे हुआ प्यार एक्चुली फैक्ट नहीं काम करते प्यार क्योंकि अंधा होता है और अब हम बात आगे करते हैं कि ये अक्सर ये जब से आई ये जिसके लिए इन्होंने इतना सब कुछ किया है वो तो कभी सब्सक्राइब नहीं क्योंकि ये इतनी बड़ी सिंगर नहीं बन पाई जिनका इन्होंने इतना सपना देखा था और जिसके लिए ये सब कदम उठाए थे दो जादो में शादी और ये सब खेर वो तो उनकी पर्सनल लाइफ है लेकिन ये भी किसी के पर्सनल लाइफ छोड़ती नहीं है ये भी बोलती है इसलिए बोलना ज़रूरी है क्योंकि अब मैं आपको बताओं कि ये कितने लोगों को छेड़ती है और किसले छेड़ती है यह एकसर उंट्रोवर्सरी में बनी रहती है क्योंकि है यह सब को उंगली किया करती है हाली में जब एक बार हैदराबद के रैप केस था जो उसमें इन्होंने एक डारेडिटर हैं संदीप रेडडीं उन्होंने ट्वीट किया कि, यह जो रैप K waters हुआ है इसमें ऐसी सजा देनी चाहिए उन लोगों को जिसे की वो एक डर बैट जाए डर आना बहुत जरूरी है इससे समधिर उन्हों ने एक ट्वीट किया आप इसले देख लेजिए और उन्होंने ऐसा किया उन्होंने तो अपने हिसाब से अच्छा ही बोला लेकिन इन्ह है कि मूवी हर एंगल से एथिकली बने इतना तो चलेगा ही और यह तो हमारी मुर्खता कि अगर हम मूवी को देखें और सोचे कि हीरो उड़ रहा था तो हम भी उड़ेंगे यह तो हमारा बच्पना है यह तो बच्पन में आदमी करता था शक्तिमान को उड़ता देखके मूवी में हीरो अगर एक्षन कर रहा है तो हम भी एक्षन करेंगे चार लोंक से हम यह लड़ेंगे यह तो मुर्खता होई ना तो इसमें कोई लॉजिक ने बनता था इसे सिर्यस ने खारा जा सकता है फिर उसके बाद दूसरा इन्होंने पॉइंट क्या किया दूसरा इन् सलमान खान को अक्सर चार पांच बार गेर चुकी है सलमान खान जब भारत मूवी बनने वाली थी और भारत मूवी में से प्रियंका जोपडा के निकलने की खबरें आई अब प्रियंका जोपडा निकली इस वज़य से क्योंकि उनको साधी करनी थी वो साधी करने चली गई लेकिन इन्हों ने बात को अपने एंगल से घुमा लिया और सल्मान खान के उपर लगी निसाना साध ने और इन्हों ने ये भी कहा कि सल्मान खान पेपर टाइगर है भावत भारत मुवी उस तरीके की कमाई नहीं कर पाई अब हाली में देखिए कार्थी कार्यान के उपर एलिगेशन लगा दिया और चार्चा में आ गई यह हमेशा जब एक टाइम पिरिएट के बाद अब सल्मान खान को कहा कि वो पेपर टाइगर है क्योमकि उनकी मुवी कमाई नहीं कर पाई जब कि इतना उनका नाम है इतने जभीव पैसे लगे सब कुछ होते हुए भी वो अगर उनकी movie भारत कमाई नहीं की तो वो paper tiger है और जबकि दूसरी तरह fake report ये कहती है कि साल 2019 में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली picture भारत ही थी अब दूसरी ये कि जो इन्होंने प्रियंका चोपडा के support में आके इकने tweet किये सलमान खान के उपर निशाना साधा उसमें नीचे कमेंट था उसका जवाब आप लोग खुदी देख लिए दोस्तों इतना बेटरीन कमेंट है कि मुझे कुछ उसके बारें बोलने की जोरत ही न प्रियंका चोपडा ने तो कुछ बोला ही नहीं लेकिन इनको पड़ी थी ज़्यादा बोलने की इनकी पुरानी आधा था कार्थी काहिडान के मैटर में भी उनकी sister ने तो कुछ बोला ही नहीं लेकिन ये जरूर उसके कूद पढ़ी किसलिए कि cheap publicity लिए इनका हर बार का यह ही है अब आते हैं अपने दूस्तों चोथे पॉइंट के उपर जो इन्होंने कलाश पर और अनुमाली उपर लगाए सब कुछ हुआ इतना ज्यादा उसमें हाइलाइट हुआ वह खबर लेकिन फिर भी हाइलाइट होने के बात भी कम से कम आदमी रिसार्च करता तो निकल क आएगी उसको सपोर्ट करेगा लेकिन ऐसी महिला पर तो बिना सबूत के तो आदमी इश्वास नहीं करना चाहेगा बिलीव नहीं करना चाहेगा बिना किसी लॉजिक के बिना किसी बात कि अगर जवर्जस्ती कूदेंगी तो मुझ की तो खानी पड़ेगी इसी तरीके से क कार्थी कार्यandra के केस में भी यहीं कि कार्थी कार्याइन की कुछने बोल लगा लए है एक्चुली जिसको इंट बता रही फिर दो दिन चार-चार महीने रहेंगी फिर चार महीने गयाब रहेंगी इससे अच्छा है कि आपने खुद की मेहनत पे नाम कवाने कोशिश करें ऐसे चीफ पबलिसिटी से नाम ना कमाए फिलालाज की वीडियो में दोस्तों सिर्फ इतना ही वीडियो आपको पसंद आया हो